नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं गुलकंद के फायदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो गुलकंद को गुलाब की ताजी पंकडियों एवं सक्कर से मिला कर बनाया जाता है जो स्वाद में बेद स्वादिष्ट होने के सासात स्वास्ते वर्दक भी होता है मुरब्य की तरह दिखने वाले गुलकंद को कहीं परकार से उप्योग में लाया जाता है इसमें धेरो ओस्दिय गुण पाई हैं जिसके कारण कई ओस्दिय दवाओ में इसका उप्योग किया जाता है इसकी तासीर ठंडी होती हैं जिससे हम भीशन गर्मी में होने वाली समस्याओं से बच सकते हैं यह हमारे स्वास्ते के सासाथ हमारे संदरिय में भी निखार लाता हैं लेकिन इसके धेरो स्वास्ते फाईदों के सासाथ कुछ नुकसान भी होते हैं दोस्तों आईए जानते हैं गुलकंद के फायदों के बारे में दोस्तों गुलकंद के सेवन से हम पेट समंधी समस्याओं से बच सकते हैं इसके नियमित इस्तमाल से हमारी पाचन के लिए बेहद सकारत्मक रौप से परभावित होती हैं जिससे हम कबज अपच एवं पेट में गैस जैसी समस्याओं से बचे रहते हैं गुलकंद गुलाव की पत्यों से बनाया जाता है और गुलाव का इस्तमाल हमारे पाच्चन तंत्र के लिए बेहत गुनकारी माना जाता है गुलकंद के उप्योग से हमारे सरीर को ठंडक मिलती हैं बीसन गर्मी के करण सरीर में कई समस्याओं जैसे सुस्ती, ठकान, खुजली, नाक से खुनाना एवं चक्कर आने की संभावना रहती हैं ऐसे में गुलकंद के सेवन से हम इन सभी समस्याओं से बचे रह सकते हैं यह सरीर के तापमान को संतुलित रखता हैं जिससे हमें गर्मी के कारण होने वाली परेसानियों से बचने में आसानी होती हैं गुलकंद के इस्तमाल से हम मुँ के चालो की समस्या से चुटकारा पासकते हैं इसमें विटामिन B समु की परियाप्त मात्रा पाई जाती हैं जो हमारे मुँ के चालो की समस्या में बेहद फायदे मन्द होते हैं इसके अलावा गुलकंद के इस्तमाल से हमारे मुँ का स्वास भी बेटर रहता है गुलकंद के सेवन से हमें अपना वजन कम करने में आसानी होती हैं यह एक लोवट वाला खाद पदार्थ होता है जो हमारे सरीर का वजन बढ़ने नहीं देता और हमें अपना वजन घटाने में आसानी होती हैं मोटापे की समस्य से जूज रहे लोगों के लिए गुलकंद एक बहत्रीन विकल्प हो सकता है गुलकंद के इस्तमाल से हमारी आखों को बहुत फायदा मिलता है इसकी तासीर ठंडी होती है जिसके परभाव से हमारी आखों में होने वाली सूजन की समस्य से चुटकारा पाया जा सकता है इसके अलावा गुलकंद के उपयोग से हमारी आखों की लाल होने की समस्य में राहत मिलती है गुलकंद के सेवन से हमारे हर्द्य का स्वास्ते बैतर रहता है इसमें मेगनीशम की मात्रा पाई जाती है जिससे हमारे सरीर का बलड प्रेसर एवं बलड गलुकोज का इस्तर नियंत्रित रहता है साथ ही है हमारे हर्द्य की कारिय पर्णाली को बेहद सकारत्मक रोब से परभावित करता है जिससे हमारा हर्द्य स्वस्त रहता है इसके नियमित सेवन से हम कहीं परकार की हर्द्य सम्मंदी बीमारियों के खत्रे से भी बच सकते हैं गुलकंद हमारे मस्तिस के स्वास्ते के लिए बेहत गुनकारी माना जाता है इसमें एंटी ओक्सिडेंट के गुन पाए जाते हैं जो हमारी याद दास्त को तेज करने का कारिय करते हैं और जिससे हमें गटनाओ को याद रखने में बहुत मदद मिलती हैं इसके अलावा गुलकंद में पाए जाने वाले इस गुन की सहता से हम कई परकार की दिमागी बीमारियों से खत्रे से भी बचे रहते हैं गुलकंद के इस्तमाल से आमारी ताउचा की सेहत पर बहुत सकारत्मक परभाव पड़ता हैं गुलकंद को गुलाब की पंकडियों से तयार किया जाता हैं जिसकी साहता से हम तौचा संवंदी समस्याओं जैसे कील मोहा से एवं वाइट हेंड से जुटकारा पासाकते हैं तौचा पर इसके इस्तमाल से ढेरो लाभ हो सकते हैं दोस्तों आये जानते हैं गुलकंद के नुकसान के बारे मेン दोफ्तों गुलकंद के अधिक सेवन से हमारे रक्त में सुगर की मातरा में वरदी हो सकती हैं जो आगे चल कर किसी गंभीर बीमारी का रोप ले सकती है इसलिए इसका सेवन उचित मात्रा में ही करना चाहिए गुलकंत के अत्यदिक सेवन से सर्दी जुखाम, खांसी एवं बुकार जैसी समस्याएं उत्पन हो सकती हैं इसकी तासीर ठंडी होती हैं जिसके कारण सरीर का तापमान बिगड सकता है फूल से एलर्जी की समस्यावाले लोगों को गुलकंत के अधिक सेवन से बचना चाहिए क्योंकि ये उनकी एलर्जी के इस्तर में वरद्दी भी कर सकता है दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें